दोस्तों स्वागत है आप सभी का wifistudy चैनल पर, changing the way of learning, wifistudy is a part of Unacademy. नमस्कार। एक बार कमेंट बॉक्स में लिखिएगा आपको मैं विजिबल हूं क्या। सात दिन लगातार सात मैराथन आपकी हो रही है, तो उसमें हम आज भी एक मैराथन करने वाले हैं 200 रैपिड फायर क्वेश्चन की, ठीक है। तो लगातार 200 रैपिड फायर क्वेश्चन चलेंगे, ऐसे ही लगातार सात दिन सेम टाइमिंग 7 पीएम पर, ठीक है, सात बजे wifistudy पर ये चल रहा है। इसमें हमारा कवरेज जो है GS, static GK, current affair सभी का हो रहा है। मतलब आपको इससे बाहर देखने की जरूरत पड़ेगी नहीं। अगर आप सिर्फ एक मैराथन की बात कर रहे हो तो इससे बाहर नहीं चाहिएगा। बस इतना ध्यान रखना, जो भी बच्चा देख रहा है, कल सुबह सात बजे मैं आपको mts का फुल रिवीजन स्टार्ट करा दूंगा। कल ही स्टार्ट करेंगे, कल ही खत्म करेंगे। इस टेलीग्राम चैनल पे आपको लिंक मिल जाएगा। सुबह सात बजे से आपका जो है mts का रिवीजन स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। वैसे तो मैं आने यूट्यूब पे छह बजे ही क्लास डाल दूंगा, लेकिन सुबह सात बजे का जरूर ध्यान रखिएगा, ठीक है। Telegram channel Aman sir wifistudy पे जितने बच्चे देख रहे हैं, ठीक है। वर्ल्ड अफेयर का वीडियो देखिए, फ्री क्लासेस सारी होती हैं, तो आज भी एट पी एम पे फ्री क्लास, साढ़े आठ बजे फ्री क्लास होगी, ठीक है। आपको अब मेरा प्रोफाइल फॉलो करना, सर्च करना, फॉलो करिए आराम से, refer code live Aman use करिए। देखिए अगर आप चाहते हो डिटेल में पढ़ना, ठीक है, अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन ले सकते हो। जब आप सब्सक्रिप्शन लेंगे, पूरी अच्छे तरीके से तैयारी करनी है अगर आपको, तो आपको किसी भी एग्जाम में सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं refer code live Aman use करके। ध्यान रखिएगा नए बैचेस अभी लाइव हैं, जैसे उनतीस तारीख का कल का बैच है। देखिए इसमें सिंपल सा तरीका है, जैसे आप ssc गोल के लिए आप अनअकैडमी ऐप डाउनलोड करें, ssc गोल सिलेक्ट करें यहाँ पे, उसके बाद आप चौबीस मंथ सिलेक्ट करें, ठीक है। चौबीस मंथ में जो आपकी फीस है ना, रेफर कोड लाइव अमन लगाते ही, इधर जब आप रेफर कोड लगाओगे ना तो आपकी ये फीस इधर से इधर कम हो जाएगी, ठीक है, ध्यान रखना। तो आपकी इतनी फीस जो है रेफर कोड लगाते ही कम होने वाली है हर एक मंथ में, तो बेनिफिट उठा सकते हो रेफर कोड लाइव अमन लगा के। तो ये तरीका रहेगा जिसमें आप सब कुछ पढ़ सकते हो नए बैच में। चलिए स्टार्ट करते हैं अपने सेशन को। बताइए पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने, बताइए असम की जो लेजिस्लेटिव असेंबली, बेटा शेयर करना सारे के सारे, आपको भी पता है कि ये क्लास रेगुलर चल रही है, बस इतना ध्यान रखिएगा कि कल आपको सुबह ही मेहनत करनी पड़ेगी, सुबह सात बजे से ही मेहनत करना स्टार्ट कर देना। आपको टेलीग्राम चैनल पे लिंक मिल जाएगा, तसल्ली से क्लास लीजिएगा। अगर mts क्रैक करना है तो सुबह सात बजे से, ठीक है, टेलीग्राम पे लिंक आ जाएगा। असम का लेजिस्लेटिव असेंबली सीट कितना है? आंसर है एक सौ छब्बीस, ठीक है, एक सौ छब्बीस इसका आंसर है। महत्वपूर्ण सवाल है, पूछा जा सकता है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, बताइए।
देखिए भारतीय एट बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लेटेस्ट क्वेश्चन है करंट अफेयर का। मैंने आपको पहले भी कहा रखा है कि मैं आपको करंट अफेयर छुड़वाऊंगा नहीं, सारे हो जाएंगे करंट अफेयर अगर आप सात दिन सात बजे मैराथन देख लेते हो तो उसी का ही पार्ट है। बताइएगा भारतीय एयरटेल ने अपना फाइव जी रेडी नेटवर्क कहाँ पे अनाउंस किया है? बहुत प्यारा क्वेश्चन, लेटेस्ट वन क्वेश्चन है, क्वेश्चन आ सकता है करंट अफेयर का। तो ये अनाउंसमेंट कहाँ पे की गई है? ये हैदराबाद में की गई है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, एक और करंट अफेयर, ठीक है। हमने मतलब इस क्लास को इसलिए पर्पस क्या रखा है कि आपका mts का, जीडी का, डीएसएसबी, ये सब जो एग्जाम अपकमिंग है ना, उसका प्रिपरेशन पूरा होना चाहिए, एक नजर हर सवाल पे, चाहे वो साइंस हो, चाहे वो करंट अफेयर हो, चाहे वो Static GK हो, चाहे वो हिस्ट्री पॉलिटिक्स, कुछ भी। बताइए Asia Pacific personalised health index की अगर मैं बात करूं, जो कि इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट के द्वारा दिया जाता है, उसके अकॉर्डिंग इंडिया का रैंक क्या है? तो उनके अकॉर्डिंग इंडिया का रैंक क्या है? टेंथ रैंक है, ठीक है। क्या रैंक है? टेंथ रैंक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, ठीक है। पॉल क्रटसन, इनका निधन हुआ, अब क्यों फेमस है भाई? जब नोबेल पुरस्कार मिलेगा तो फेमस तो होंगे ना, ठीक है। इनको नोबेल पुरस्कार मिला हुआ है। अब सवाल पूछा जा रहा है कि पॉल कर्टजन को नोबेल पुरस्कार किस फील्ड में मिला था? बताइए, पॉल कर्टजन को नोबेल पुरस्कार जो है किस फील्ड में मिला था? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चलिए तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आंसर क्या है कि भाई केमिस्ट्री की फील्ड में, रासायनिक विज्ञान के क्षेत्र में इनको नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया जा चुका है। तो उसी पे क्वेश्चन आया। एक और क्वेश्चन देखिए, कृष्णपट्टनम पोर्ट कौन सी स्टेट में? बताइए कृष्णपट्टनम पोर्ट जो है कौन सी स्टेट में? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चलिए तो आंसर क्या है, कृष्णपट्टनम पोर्ट कौन सी स्टेट में? आंध्र प्रदेश इसका आंसर है, ठीक है, आंध्र प्रदेश इसका आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? आंध्र प्रदेश इसका आंसर है। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर है आंध्र प्रदेश, है ना। एक और क्वेश्चन देखते हैं, बड़ा आसान क्वेश्चन था, ठीक है। विशाखापट्टनम, आंध्र प्रदेश, कृष्णपट्टनम, ये सब हमें पता होना चाहिए। जैसे ये कह रहे हैं कि भाई वर्ल्ड, ये तो खैर कुछ ज्यादा आसान हो गया कि भाई वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के हेडक्वार्टर कहाँ पे है, ठीक है। चाहे आईएलओ के बोले, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के बोले, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के बोले, रेड क्रॉस सोसाइटी, ये सब कुछ कहाँ पे? जनेवा में। ये सब कुछ कहाँ पे बेटा? जनेवा में है ना। सब कुछ कहाँ पे? जनेवा में है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा आ सकता है, ठीक है, जनेवा इसका आंसर। चलिए एक और क्वेश्चन है बेटा, शेयर भी करना मैक्सिमम, ठीक है, ज्यादा से ज्यादा शेयर करो, सभी के पास ये वीडियो पहुंचनी चाहिए। डेली बेसिस की इतना कंटेंट मिल रहा है, दो सौ क्वेश्चन लगातार हो रहे हैं रैपिड फायर में, हर दिन हो रहे हैं, शाम को सात बजे लगातार मैराथन आ रही है। बताइए अगर आपसे पूछा जाए कि अर्थक्वेक की जो रिक्टर स्केल की इंटेंसिटी है वो कितनी होती है, बड़ा अच्छा क्वेश्चन। रिक्टर स्केल अर्थक्वेक में कितनी इंटेंसिटी को मेजर करता है? बताइए रिक्टर स्केल कितनी इंटेंसिटी को मेजर करता है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, रिक्टर स्केल कितनी इंटेंसिटी को मेजर करता है, कमेंट करिए।
चलिए दोस्तों, अगर रिक्टर स्केल की बात करी जाए तो रिक्टर स्केल जो है ना एक से नौ तक की वैल्यू को मेजर करता है। क्वेश्चन अच्छा है बच्चे, इसमें बहुत गलती करते हैं, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एक और क्वेश्चन देखिए, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। हाँ जी, कौन से ऐसे राजा थे जो कि जैन धर्म को फॉलो करते थे, ठीक है, जैन धर्म को। एक तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है ना कि भाई कोई बौद्ध धर्म को फॉलो करता था, कोई जैन धर्म को, ठीक, कोई शैविज्म, कोई कोई वैष्णविज्म। तो ये बहुत ज्यादा क्वेश्चन आता है कि भाई जैन धर्म बौद्ध धर्म को कौन फॉलो करता है, ठीक है। इन सभी में किंग करेवाला जो थे वो जैन धर्म को फॉलो करते थे, ठीक है। किंग करेवाला जो थे वो जैन धर्म को फॉलो करते थे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता। हर एक क्वेश्चन भाई, एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं है जो इंपॉर्टेंट ना हो, हर एक क्वेश्चन टॉप क्वेश्चन है। ऐसे ही सेम मैं कल सुबह सात बजे से, मैं एटलीस्ट बोलूं कि छह भी हो सकता है, क्या पता मैं सुबह एक यूट्यूब पे क्लास भी लगा दूं शुरुआत में छह बजे, लेकिन कल जो क्लासेस हैं वो सुबह छह या सात बजे से आपको टेलीग्राम चैनल पे मिलेंगी। लाइव देखिएगा, हर एक क्लास को बेनिफिट उठाइएगा। कल पूरा दिन लगा दीजिएगा अगर पूरा रिवीजन करना है, पूरे दिन पूरी रिवीजन, ठीक है। एनवायरमेंट प्रोटेक्शन बिल जो है कौन से वर्ष में पास किया गया, बताइए। एनवायरमेंट प्रोटेक्शन बिल जो है कौन से वर्ष में पास किया गया, इस क्वेश्चन का आंसर क्या। चलिए तो आंसर है इस क्वेश्चन का, इस क्वेश्चन का आंसर 1986 में पास किया गया, ठीक है। एनवायरमेंट प्रोटेक्शन बिल जो है 1986 में पास किया गया। इंपॉर्टेंट है, आप कभी भी देखो कोई भी एनवायरमेंट से संबंधित कोई भी बिल या एक्ट आता है, कोई भी अमेंडमेंट होता है, तो उसमें 1986 में अमेंडमेंट होता है। संशोधन किसमें होता है? 1986 में संशोधन होता है। एक और क्वेश्चन देखिए, हाँ जी, थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी किसके द्वारा दी गई? खैर ये कुछ ज्यादा ही आसान क्वेश्चन कि थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी किसके द्वारा दी गई, बताइए। थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी किसके द्वारा दी गई, जल्दी से बताइएगा। चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है, एल्बर्ट आइंस्टाइन के द्वारा, ठीक है, एल्बर्ट आइंस्टाइन के द्वारा। In which state is Tirathgarh fall located? बताइए तीरथगढ़ फॉल जो है ये कहां पर लोकेटेड है दोस्तों, बताइए आंसर क्या है। ठीक है, तीरथगढ़ फॉल जो है कहां पर लोकेटेड है? छत्तीसगढ़ में लोकेटेड है, ठीक है, छत्तीसगढ़ में लोकेटेड है। इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन ये है। इन द मिरर, देखो यार जो मिरर होता है ना उसके बैक सरफेस में, ठीक है, लेयरिंग की जाती है। अब सवाल ये पूछा जा रहा है वो लेयरिंग किसकी की जाती है, क्या वो लेयरिंग सिल्वर की की जाती है? बताइए क्या वो लेयरिंग सिल्वर की की जाती है? तो इस क्वेश्चन का आंसर है शत प्रतिशत हाँ, ठीक है, सिल्वर की लेयरिंग की जाती है। एक और क्वेश्चन देखिए, बताइए निक्षय पोषण स्कीम की अगर मैं बात करूं तो दोस्तों ये किससे संबंधित है, कमेंट करिए। निक्षय पोषण स्कीम जो है ये किससे संबंधित है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है?
ठीक है, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। ठीक है, निक्षय पोषण स्कीम की अगर मैं बात करूं तो किससे संबंधित है? आंसर है नेशनल टीबी कंट्रोल प्रोग्राम से संबंधित है। ठीक है, नेशनल टीबी कंट्रोल प्रोग्राम से संबंधित है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। चलिए, तो इस क्वेश्चन का आंसर ये है। एक और क्वेश्चन देखिए, अगर मैं बात करूं बेलगाम एयरपोर्ट की, ठीक है, ये इसको ना हम बेलगाम बेलगाम किस लिए फेमस है? बेलगाम महात्मा गांधी जी से संबंधित है। ठीक है, बेलगाम पहला ऐसा लोकेशन था जहां पे आईएनसी जो मीटिंग हुई तो महात्मा गांधी जी उसके हेड थे। बेलगाम क्वेश्चन आ सकता है उस पर भी, है ना। और इसको हम सामरा एयरपोर्ट भी कहते हैं, बेलगाम एयरपोर्ट को। ये कहाँ पे, क्या ये कर्नाटका में है? क्या ये कर्नाटका में? जल्दी से बताएगा, क्या ये कर्नाटका में है? तो दोस्तों हाँ, ये कर्नाटका में है। ठीक है, कर्नाटका में। एक और क्वेश्चन देखिएगा, करूर व्यास बैंक। देखो इस क्लास में ना कवरेज है, कहते हैं ना कि एक कवरेज क्लास कौन सी होती है, तो वो ये कवरेज क्लास है, लगातार चलेगी सात दिन। आप सात दिन में इतना कवरेज करोगे, 200 क्वेश्चन डेली करके। ठीक है, लिटरली एक घंटे की क्लास को डेढ़ दो घंटे का कर दिया है कि आपको एक क्लास में सब मिले तो सब कवर करो, कुछ छोड़ो ना इस क्लास में। सात बजे आओ, लगातार पढ़ो। ठीक है, तमिलनाडु इसका आंसर है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, बड़ा प्यारा क्वेश्चन है। ठीक है, देखिए अकबर के समय में ज्यादातर जो गोल्ड के कॉइन थे उनका नाम था इलाही, मतलब कॉइन्स का नाम। और वो जो गोल्ड के कॉइन्स थे उनका सिल्वर वैल्यू कितने इक्विवेलेंट था, मतलब कि गोल्ड के सिक्कों का सिल्वर इक्विवेलेंट बताएं तो सिल्वर कितना था। बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। कमेंट करिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। ठीक है, गोल्ड के इक्विवेलेंट अगर सिल्वर का पूछा जाए तो कितना था इक्विवेलेंट में। चले तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, गोल्ड के इक्विवेलेंट सिल्वर का पूछा है तो दस रुपए जो है सिल्वर कॉइन का था। ठीक है, कंपैरिजन में अगर देखा जाए तो, ठीक है, कंपैरिजन में अगर देखा जाए तो। चलिए तो एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, पंच महल सिचुएटेड है कौन सी स्टेट में? ठीक है, पंच महल कौन सी स्टेट में सिचुएटेड है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। चलिए तो पंच महल सिचुएटेड है कौन सी स्टेट में? उत्तर प्रदेश में। खैर ये कुछ ज्यादा ही आसान क्वेश्चन है। ठीक है, जो ये लोकेशन है ये बहुत ही आसान है, है ना, कि भाई पंचमहल सभी जानते हैं। ठीक है, आसान क्वेश्चन हो गया कुछ ज्यादा ही। देखो एक और क्वेश्चन, आप सभी जानते हैं मैरी कॉम के बारे में, बहुत फेमस इंडियन बॉक्सर हैं। क्या ये मणिपुर से संबंधित है? स्टेट पूछा गया ना, अभी जितने भी खिलाड़ी ओलंपिक्स जीते थे, ठीक है, जितने भी खिलाड़ी उनका स्टेट का याद रखिए, जैसे मीराबाई चानू के स्टेट से, ठीक है, मैरी कॉम के स्टेट से, बहुत सारे तो हरियाणा से ही थे, तो आसान है। ठीक है, आंसर है मणिपुर। ठीक है, मणिपुर। मैं ना टाइप ऑफ क्वेश्चन कवर कर रहा हूं, मेरा पर्पस है कि आपको एक नजर हर सवाल पे डालनी है पेपर से पहले।
आप पूरे साल पढ़े हो, छह महीने पढ़े हो, तीन महीने पढ़े हो, पेपर से सात दिन पहले पढ़ोगे तो यार पता तो चलेगा कि इतना पढ़े हो, रिवाइज तो हो जाएगा, है ना। वही फोकस करो। बताइए डेस्टिन जो है कैपिटल है कौन से देश की, बताइएगा कौन से देश की कैपिटल है। इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, शेयर करो वैसे साथ के साथ। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, ये कौन से देश की कैपिटल है, तजाकिस्तान की। एक इसकी तजाकिस्तान की कैपिटल है। हाल फिलहाल में ये मैंने वर्ल्ड अफेयर के करंट अफेयर में कराया था, ठीक है। कोई एक मेजर इवेंट, कोई एक्सरसाइज आपने सुना होगा जो तजाकिस्तान में हुई थी, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ सकता है। बताए मोनारी जो है फोक डांस है कौन सी स्टेट का, बताए मोनारी किस स्टेट का फोक डांस है, कमेंट करिएगा मोनारी किस स्टेट का फोक डांस है, सोल्व करो बताओ। इतना ध्यान रखना, जो बच्चा मुझसे रेगुलर पढ़ता है वो एक दिन के लिए सुबह से पढ़ना स्टार्ट कर दे, एक दिन के लिए। कब? कल। सिर्फ और सिर्फ वेडनेसडे कहूंगा कि आप सुबह वेडनेसडे को 6 या 7 बजे जब भी क्लास मैराथन स्टार्ट करो, क्योंकि मैं जो मेजर मैराथन क्लास होगी 500 क्वेश्चन की, जिसमें करंट अफेयर सब कुछ होगा, वो मैं सुबह 6 या 7 बजे स्टार्ट कराने वाला हूँ, ठीक है। देख लेना, टेलीग्राम चैनल पे लिंक आ जाएगा। कल mts का पूरा नैया पार लगाएंगे। उड़ीसा इसका आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिए, बताइए, ये मेरा रेफर कोड यूज करिए, बताइए आमेर फोर्ट कहाँ पे, आसान है, ठीक है, बड़ा फेमस है, है ना। आमेर फोर्ट कहाँ पे बेटा, रेगुलर टाइमिंग शाम को 7 बजे होती है wifistudy पे, रेगुलर टाइमिंग। आमेर फोर्ट वैसे ही भी इतना फेमस है, ज्यादातर किले जो हैं वो राजस्थान में होते हैं, ठीक है, है ना, राजस्थान में होते हैं। बहुत ही आसान क्वेश्चन है, राजस्थान ही होगा ऑब्वियसली। बहुत सारे चित्तौड़गढ़ किला, आमेर किला, अजमेर फोर्ट, ठीक है, सारे फोर्ट जो है राजस्थान में है। देखिए करंट अफेयर देखो, जेके शिवान को जो है मैनेजिंग डायरेक्टर सीईओ बनाया किस बैंक का, ठीक है। कोई कहेगा सर अभी हाल फिलहाल में बैंक के डायरेक्टर जो है ना वो चेंज हुए हैं, बेटा चेंज नहीं हुए, रीअपॉइंट हुए हैं बहुत सारे, ठीक है। तो आंसर इसका सेम है, धनलक्ष्मी बैंक के जेके शिवान है, ठीक है। और जिसके चेंज हुए हैं वो मैंने वर्ल्ड अफेयर पे अपडेट किया है। मैं आपको वर्ल्ड अफेयर पे जो करंट अफेयर पढ़ाता हूँ उसमें मैं अपडेट करता हूँ चीजें। बताइएगा हमारे भारत में जीरो आवर का कंसेप्ट है। जीरो आवर का मतलब ऐसा समय जिस समय कोई और टॉपिक डिस्कस करना हो जो इंपॉर्टेंट हो उसे डिस्कस किया जा सकता है पार्लियामेंट में, उसे हम कहते हैं जीरो आवर। सवाल अब ये पूछा जा रहा है कि हमारे भारत में जो जीरो आवर है उसका ड्यूरेशन कितना है, एक घंटे का है। चलिए तो आंसर है इस क्वेश्चन का एक घंटे का। भारत में जीरो आवर का ड्यूरेशन वन आवर का है और कहीं पे जीरो आवर का कंसेप्ट भी नहीं है, ठीक है। बताइए क्यागा एटॉमिक पावर प्लांट स्टेट कौन सी है, कहां पर है, ठीक, क्यागा एटॉमिक पावर प्लांट जो है कौन सी स्टेट में, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट करिएगा जल्दी से।
चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? इस क्वेश्चन का आंसर कर्नाटका, कर्नाटका इसका आंसर है, ठीक है, आंसर है इस क्वेश्चन कर्नाटका। बेटा ये क्लास ऐसा नहीं है कि 10 से 15 क्वेश्चन होंगे और आपको फ्री कर दिया जाएगा, ठीक है, आराम से मतलब तसल्ली भरी क्लास है बिल्कुल। 200 क्वेश्चन करना स्टार्ट कर रहे हैं, 7 बजे करते हैं, लगातार पढ़ रहे हैं, हर दिन हो रही है 7 बजे क्लास, तो हर दिन देखो इसमें से कौन सा फैट का प्राइमरी डाइट, मतलब देखो अगर मैं बात करूं कि भाई प्राइमरी फॉर्म ऑफ फैट जो है हमारी डाइट में क्या होता है, हमारी डाइट में जो फैट होता है वो किस फॉर्म में होता है, ट्राइग्लिसराइड होता है या फैटी एसिड होता है या लिपिड होता है, बताइए। फैट का जो पैटर्न होता है वो क्या होगा? आसान है क्वेश्चन, मुश्किल नहीं है, ठीक है। हमारे पूरी डाइट में ट्राइग्लिसराइड फॉर्म में होता है, ठीक है, फैटी एसिड की फॉर्म में नहीं होता और लिपिड की फॉर्म में नहीं होता, ठीक है, सभी की फॉर्म में बता रहा हूँ बेटा। कोई चीज प्राइमरी है तो वो ऑल ऑफ the above तो कभी भी नहीं होती, ठीक है। अगर जब प्राइमरी वर्ड यूज किया जा रहा है तो ऑल ऑफ the above तो कभी भी नहीं होता, ठीक है, पहली बात तो ये, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, अपडेटेड क्वेश्चन है बेटा, बताइएगा एशियन क्रिकेट काउंसिल के प्रेसिडेंट कौन इलेक्ट किए गए? महत्वपूर्ण सवाल, करंट अफेयर है, सारे करंट अफेयर कवर हो रहे हैं यहाँ पे। बताइए एशियन क्रिकेट काउंसिल के प्रेसिडेंट कौन? चलिए अगर मैं बात करूं भाई एक एशियन क्रिकेट काउंसिल के प्रेसिडेंट कौन अपॉइंट किए गए हैं, तो बहुत महत्वपूर्ण सवाल है। आंसर है जय शाह, इसका आंसर है, ठीक है, जय शाह जो है इसका आंसर है। जय शाह को जो है काउंट किया गया है as a Asian cricket council president. चलिए महत्वपूर्ण सवाल है, अपॉइंटमेंट बहुत बड़ी अपॉइंटमेंट जितनी भी होती हैं वो सारी पढ़ लिया करो, ठीक है, अपॉइंटमेंट मत छोड़ा करो, अपॉइंटमेंट के क्वेश्चन ज्यादा आते हैं। जैसे ये भी इंपॉर्टेंट है, नेशनल हेल्थ अथॉरिटी के नए चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर कौन अपॉइंट किए गए? करंट अफेयर महत्वपूर्ण ओनली, कोई ऐसा फालतू का करंट अफेयर नहीं पढ़ाऊंगा, जो मैं करंट अफेयर यहाँ पे कवर करा रहा हूं आपको आपके mts gd में मिल सकते हैं आराम से, ठीक है। बताइए national health authority of India के नए चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर कौन है, जल्दी से बताइएगा। चलिए तो आंसर है इस क्वेश्चन का राम सेवक शर्मा है, ठीक है। राम सेवक शर्मा जो है नेशनल हेल्थ अथॉरिटी के नए चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं। एक और क्वेश्चन देखिए, बताइए, बड़ा अच्छा क्वेश्चन करंट अफेयर में आ सकता है। कौन सा ऐसा मेट्रो है, ये पहला मेट्रो है भारत का जिसने यूवी रेस को यूज किया अपने ट्रेन कोचेस को सैनिटाइज करने के लिए। करंट अफेयर है, कोविड नाइनटीन के समय में ट्रेन को सैनिटाइज किया गया तो अल्ट्रा वायलेट रेस को यूज किया गया सैनिटाइज करने के लिए। महत्वपूर्ण करंट अफेयर पूछा जा सकता है। मैं बीच में जो बल्क में चार चार पांच पांच करंट अफेयर लेके आ रहा हूं ना इन 200 क्वेश्चन में, वो आपको बहुत बेनिफिट करेंगे, ठीक है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, कौन सी मेट्रो है? लखनऊ मेट्रो इसका आंसर है। लखनऊ मेट्रो में अल्ट्रा वायलेट रेस को यूज किया गया सैनिटाइज करने के लिए। एक और क्वेश्चन देखिए, विच ऑफ द फॉलोइंग, आज याद रखना इस क्लास के 200 क्वेश्चन होने के बाद मैं आपको टॉपिक वाइज एक क्लास कराने वाला हूं और कल मैं उसी का मैराथन भी कराने वाला हूं। कल तो मैंने आपको वैसे भी कह दिया कि आप सुबह सात बजे या छह बजे ही टेलीग्राम चैनल एक बार ही देख लेना, आपको 500-500 क्वेश्चन की मैराथन भी मिलने वाले हैं, करंट अफेयर भी मिलने वाले हैं 500-500 क्वेश्चन के, ठीक है, बल्क में मिलेंगे क्लासेस। इसमें से कौन सा सलाइवा का फंक्शन नहीं है? चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, इस टेलीग्राम चैनल पे आएगा जो भी कंटेंट आएगा, सर्च कर लेना एक बार ही, ज्वाइन कर लेना कल कल के लिए, है ना, अगर आपको बेनिफिट चाहिए। देखो यार सलाइवा माउथ क्लींजिंग करता है बिल्कुल सही, स्टार्च को ब्रेक डाउन करता है बिल्कुल सही, ठीक है। क्या फ्लोराइड कंटेन होता है, मतलब सलाइवा में फ्लोराइड होता है जो कि मतलब टूथ एनामल को हार्ड करता है? कभी भी नहीं, ठीक है, बड़ी कॉमन सी बात है, सलाइवा का ये फंक्शन ही नहीं है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा। चलिए बताइए इस क्वेश्चन का आंसर है, नेशनल स्टैटिस्टिक डे ऑब्जर्व किया जाता है। बेटा अभी इस क्लास का पर्पस है एक नजर हर सवाल पे, ठीक है, आप जितने सवाल देख लोगे ना उस हिसाब से आपकी एक्सप्लेनेशन इजी हो जाएगी, ठीक है, आपको एक्सप्लेनेशन की रिक्वायर्ड नहीं है, इतने ही क्वेश्चन करा देंगे हम, 20 क्वेश्चन थोड़ी कराने हैं जिसको एक्सप्लेन करेंगे एक घंटा, 200 क्वेश्चन हो रहा है, ठीक है, तो क्वेश्चन पे फोकस करो अभी। नेशनल स्टैटिस्टिक डे 29 जून को ऑब्जर्व किया जाता है। एक और क्वेश्चन देखिए, बताइए, देखो चिदम्बरम स्टेडियम कहां पे लोकेटेड है? चिदम्बरम देख के तमिलनाडु आंसर में आता है, चेन्नई ऑप्शन में दे रखा है। चिदम्बरम जब भी हम देखते हैं तो माइंड में तमिलनाडु आता है, और जब वो तमिलनाडु माइंड में आ रहा है तो चेन्नई ऑप्शन में दे रखा है, बस निकल गया क्वेश्चन, है ना। कि आंसर इस क्वेश्चन का क्या है? चेन्नई इसका आंसर है। एम ए चिदम्बरम स्टेडियम जो है, ठीक है, ये कहां पे? चेन्नई में। एक और क्वेश्चन देखिए, माइक्रोवेव ओवन जो है इसकी इन्वेंशन किसके द्वारा की गई? जल्दी से बताइए, माइक्रोवेव ओवन की इन्वेंशन किसके द्वारा की गई? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से बताइए। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, बड़ा ही सरल सवाल है कि माइक्रोवेव ओवन की इन्वेंशन किसके द्वारा की गई, तो आंसर है पेरसी ले बैरोन्स जो है इनके द्वारा की गई, ठीक है, इनके द्वारा जो है माइक्रोवेव ओवन की इन्वेंशन की गई थी। एक और क्वेश्चन देखिए, बड़ा प्यारा क्वेश्चन, इस बार जो 26 जनवरी मनाया गया, रिपब्लिक डे मनाया गया, वो कौन सा एडिशन था, मतलब मतलब सेलिब्रेशन जो है वो कौन सा सेलिब्रेशन था, बताइएगा। बड़ा आसान क्वेश्चन है ये, आपको आता होगा। भारत का इस बारी का इंडिपेंडेंस डे कौन सा था, 26 जनवरी कौन सा था, ये तो हमें पता होना चाहिए, कॉमन सी बात है, ठीक है। आंसर है सेवेंटी सेकेंड जो है रिपब्लिक डे हमने इस बारी सेलिब्रेट किया था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, सोल्व करेगा। कौन सी कंट्री है जिसने होस्ट किया 2022 वुमेन एशियन कप, जो कि एशियन फुटबॉल कन्फेडरेशन के द्वारा अनाउंस किया गया? अब कौन सी, मतलब अभी अनाउंस किया गया है, होस्ट कौन करेगा, सवाल ये पूछा जा रहा है, कौन सा देश है जो होस्ट करे, बताइएगा। 2022 वुमेन एशियन कप जो है कौन सा देश जो है होस्ट करने वाला है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट करो, बताओ आंसर क्या है।
ठीक है, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। चलिए, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है दोस्तों? इस क्वेश्चन का आंसर है इंडिया। इंडिया इसका आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिए, बताइए, बताइए translation of French novel Le Marché des Plaisirs won the Republic Ronald book prize. ठीक है, बताइए किस भाषा में ट्रांसलेट किया गया? ठीक है, ठीक है, बताइएगा कौन सी भाषा में इस फ्रेंच नोवेल को जो है ट्रांसलेट किया गया और इसे रोमन रोलैंड जो बुक प्राइज है वो मिला है। कमेंट करिए किस लैंग्वेज में इसे ट्रांसलेट किया गया, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। अभी ये क्लास एक डेढ़ घंटा और चलेगी, पूरे 200 क्वेश्चन होंगे। जो बच्चा अभी जुड़ रहा है, पहली बात तो ये जान लो 7 पीएम पे स्टार्ट होती है क्लास, 7 पीएम पे टाइम पे आओ। दूसरा, अभी आप कंटिन्यू करिए सो डेट कि आपको अभी भी डेढ़ सौ सौ क्वेश्चन जितने भी हैं वो आपके कवर हो। ठीक है, जरूरी है क्वेश्चन सारे। तमिल इसका आंसर है, तमिल भाषा में इसे ट्रांसलेट किया गया। बताइएगा current affair, 17th ministerial meeting of Asia corporation dialogue जो है कौन से देश के द्वारा होस्ट किया गया, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? बताइए किस कंट्री ने होस्ट किया, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से बताइएगा। 17th ministerial meeting of Asia corporation dialogue किसके द्वारा होस्ट किया गया, जल्दी से बताएं इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, किसके द्वारा ये होस्ट किया गया। बहुत इजी क्वेश्चन है I think, है ना, बहुत ज्यादा सरल सवाल है, बताएं आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। चलिए बहुत ही सरल सवाल है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ठीक है दोस्तों, इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है, टर्की। टर्की इसका आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिएगा, ठीक है, Kaja Kallas become the country के पहले प्राइम मिनिस्टर बने, पूछा गया किस देश के बने, जल्दी से बताइएगा। ये अनाउंसमेंट, ये ऐसे अपॉइंटमेंट जो है इलेक्शन के बाद जो है किन की अपॉइंटमेंट हुई थी, बताइए। काजा कालस किस देश के, ठीक है, पहली फीमेल प्राइम मिनिस्टर, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? एस्टोनिया। एस्टोनिया की पहली फीमेल प्राइम मिनिस्टर बनी काजा कैलस। एक और क्वेश्चन देखिए, कौन सी स्टेट ने लॉन्च किया agriculture pump power connection policy? ठीक है, एक नजर हर सवाल पे होनी चाहिए, मतलब आपके रेंज से ना कोई सवाल बाहर नहीं होना चाहिए पेपर में, इतने आपने क्वेश्चन की होना चाहिए। इस क्लास का पर्पस ही ये रखा है कि सात बजे वाली सात दिन सात मैराथन जो हो रही हैं, ठीक है, उसका पर्पस ही यही है। ठीक है, चलिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? इस क्वेश्चन का आंसर है महाराष्ट्र। महाराष्ट्र इसका आंसर है। महाराष्ट्र के द्वारा एग्रीकल्चर पंप पावर कनेक्शन जो पॉलिसी है लॉन्च की गई है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जा सकता है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। देखिए अभी इस बार जो रिपब्लिक डे हुआ था, बड़ा इंपॉर्टेंट करंट अफेयर है, कौन से राज्य की झांकी, बत्तीस झांकियां निकाली गई थी, बत्तीस झांकियां निकाली गई थी, कौन से राज्य की झांकी को जो है सर्वश्रेष्ठ जो है झांकी माना गया, सबसे बेहतरीन झांकी माना गया? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ठीक है, सबसे इंपॉर्टेंट कौन सा आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? झांकी किसे माना गया? उत्तर प्रदेश को माना गया। किसको? उत्तर प्रदेश को। महत्वपूर्ण सवाल है, पूछा जा सकता है। उत्तर प्रदेश की झांकी सबसे महत्वपूर्ण, इसमें अयोध्या को भी दर्शाया गया था, ठीक है, अयोध्या जो मंदिर बना है उसको भी दर्शाया गया था इस बारी, है ना। एक और क्वेश्चन देखिएगा, बताइएगा, बड़ा अच्छा क्वेश्चन। कौन से व्यक्ति ministry of textile government of India के सेक्रेटरी घोषित किए गए? ठीक है, नई अपॉइंटमेंट रही थी ये ministry of textile as a secretary, किन्हें अपॉइंट किया था? चलिए बताइए आंसर क्या इस क्वेश्चन का, किन्हें अपॉइंट किया गया as a secretary of ministry of textile? बताएं आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, सोल्व करें सारे के सारे, बताएं आंसर क्या है। मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल के नए अपॉइंटमेंट जो है सेक्रेटरी की, वो उपेंद्र प्रसाद सिंह की हुई। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जा सकता है, बहुत रेयर बच्चों को इसका आंसर पता होगा, लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं। ऐसे सेक्रेटरी हो गया, प्रेसिडेंट, सीईओ बनना, एमडी बनना, ये सब पता होना चाहिए। जैसे ये क्वेश्चन देखो, ठीक है, कौन सा करंट अफेयर मैं ज्यादा कवर करा रहा हूं बेटा, 200 क्वेश्चन Rapid Fire में आपको 50 के आसपास करंट अफेयर डेली मिल रहे हैं। उसके अलावा gk, साइंस, हिस्ट्री, बायोलॉजी सब कुछ कवर हो रहा है, क्योंकि एग्जाम में करंट अफेयर बहुत मिलता है। कल भी मैं आपको सुबह सबसे पहले प्रायोरिटी बेसिस पे 6-7 बजे जो मैराथन स्टार्ट कराऊंगा उसमें करंट अफेयर सबसे पहले कराऊंगा, जरूर देखिएगा। आपके करंट अफेयर बहुत ज्यादा होने वाले हैं कल, जो सुबह 6 से लेके आगे तक क्लासेस आएंगी। सुबह 6 बजे से टेलीग्राम चैनल पे लिंक आएगा Aman Sir wifistudy पे। बताइए, फर्स्ट लेदर पार्क यूपी सरकार ने, भाई बिल्कुल है, लेदर तो सबसे ज्यादा फेमस है ही कानपुर का है। जब लेदर है ही कानपुर का फेमस तो कानपुर में ही बनाया गया होगा लेदर पार्क, बड़ी कॉमन सी बात है, है ना। अलीगढ़ में की और लॉक्स बहुत ज्यादा है, मेरठ में स्पोर्ट्स गुड्स जो है बहुत ज्यादा मिलते हैं, तो ये तो बड़ी कॉमन सी बात है। एक और क्वेश्चन देखिए, बताइए, बड़ा अच्छा क्वेश्चन, बड़ा क्वेश्चन देखिए, ये ना समझे कि मुश्किल है, आसान क्वेश्चन है बहुत ज्यादा। बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से कमेंट करिएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से बताएं आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। चलें समझे, सिंगापुर बेस्ड एक नियो बैंकिंग स्टार्टअप है स्टैशफिन, इन्होंने एग्रीमेंट साइन किया है हमारे किस बैंक के साथ, या फिर किस बैंक के साथ, हमारे हैं और भी बहुत सारे अलग अलग बैंक भी हैं, सिर्फ इंडिया का, ठीक है, इंडिया का तो चलो है ही नहीं, है ना। बताइए किस बैंक के साथ टाई अप किया, बताइए। तो बताइए नियो बैंकिंग स्टैशफिन के द्वारा किसके साथ टाई अप किया गया, एसबीएम के साथ जो है टाई अप किया गया। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है, बड़ा महत्वपूर्ण सवाल था ये, ठीक है, याद रखिएगा एसबीएम और स्टैशफिन क्वेश्चन आ सकता है। एक और क्वेश्चन देखिए, बताएं आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से सोल्व करें।
चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस के अकॉर्डिंग जो इंडिया का रिवाइज जीडीपी वैल्यू है वो कितने परसेंट है? जल्दी से बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। ठीक है, रिवाइज जो जीडीपी वैल्यू है वो कितने परसेंट है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? इंडिया का रिवाइज जीडीपी वैल्यू कितना है? ठीक है, सोल्व करो, बताओ आंसर क्या है। चलिए तो इंडिया का अगर रिवाइज जीडीपी वैल्यू पूछा जाए तो फोर परसेंट है। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फोर परसेंट है। अब देखो यार ये सब चीजें ना सारी पढ़ लो, करंट अफेयर मिस ना करो। मैं करंट अफेयर क्यों इसमें पोर्शन में डाला हुआ हूँ, क्योंकि मुझे पता है क्वेश्चन बहुत आते हैं करंट अफेयर का, आपको भी पता है। ठीक है, जैसे ये क्वेश्चन देखो, इंडियन कोस्ट गार्ड सेलिब्रेट करता है अपना रेजिंग डे एक फरवरी को। ठीक है, इस बार जो कोस्ट गार्ड डे सेलिब्रेट किया गया था वो कौन सा एडिशन था ये बताऊं। इस बार जो कोस्ट गार्ड डे सेलिब्रेट किया गया था वो कौन सा एडिशन था, कमेंट करेगा। इस बार का कोस्ट गार्ड एडिशन जो है कौन सा था, तो आंसर है इस क्वेश्चन का फोर्टी फिफ्थ था। ठीक है, इस बार को जो है वो फोर्टी फिफ्थ था, इजी क्वेश्चन है। ठीक है, आ सकता है। एक और क्वेश्चन देखिए बताएगा, United Nation day celebrated on which of the following day, आसान क्वेश्चन। ठीक है, आंसर क्या है? चलिए आंसर है इस क्वेश्चन का बेटा बड़ा आसान है, 24 अक्टूबर ऑप्शन में दे रखा है। ठीक है, 24 अक्टूबर ऑप्शन में दे रखा है क्योंकि यूनाइटेड नेशन जो है 24 अक्टूबर 1945 में बनाया गया था और उसी से वर्ल्ड वॉर सेकंड खत्म होने के बाद यही जो है यूनाइटेड नेशन ही तो बना था 24 अक्टूबर 1945 में। बताइए पंचेत डैम कौन सी स्टेट में, कमेंट करिएगा। ठीक है, आंसर क्या है बेटा, पंचेत डैम कौन सी स्टेट में, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चलिए दोस्तों बताएं पंचेत डैम कौन सी स्टेट में है, पंचेत डैम कौन सी स्टेट में है, तो आंसर है झारखंड में। ठीक है, है ना, झारखंड में। बेटा किसी भी एग्जाम की बात कर लो, आप इस क्लास की सीरीज को पढ़ सकते हो। सात बजे लगातार पढ़ोगे ना सात आठ दिन, तो अपने आप 200 क्वेश्चन डेली करने के बाद अपने आप सब कुछ इजी लगने लगेगा। ठीक है, बस इतना ध्यान रखना, वेडनेसडे को स्पेशली सुबह सात बजे से छह बजे से जो क्लास होती है वो जरूर देखना, टेलीग्राम चैनल पे आ जाएगी। ये क्वेश्चन अभी नहीं करेंगे क्योंकि ना इसमें ऑप्शन में बारह दे रखा है, मेजर पोर्ट तेरह है। ठीक है, मेजर सी पोर्ट ना तेरह है, तेरह काउंट होते हैं अब। ठीक है, तो तेरह लिखिएगा आंसर। एक और क्वेश्चन देखिएगा। ठीक है, इनमें से हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी किसकी है? आपने आवृत्ति का अगर कलर पूछा जाए तो सबसे ज्यादा फ्रीक्वेंसी किसकी है, जल्दी से बताइएगा, आसान क्वेश्चन।
ठीक है, बताइए आंसर क्या है, सबसे हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी किसकी है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। अब इसमें सबसे हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी किसकी है, वॉयलेट की है, और सबसे लोएस्ट पूछा जाए, ठीक है, याद रखना हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी, ठीक है, तो आंसर इसका ये है, तो लोएस्ट फ्रीक्वेंसी का आंसर ये हो, ठीक है, ध्यान रखिएगा। और इसकी सबसे लोएस्ट वेवलेंथ है और इसकी सबसे हाईएस्ट वेवलेंथ है, ये भी पता होना चाहिए, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, वॉयलेट और रेड में ही कंपैरिजन रहता है हमेशा, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर ये है। बताइए what is the currency of Indonesia, आसान question, what is the currency of Indonesia, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बेटा, शेयर करो सारे के सारे, बताओ आंसर क्या है, इंडोनेशिया की करेंसी क्या है, जल्दी से बताइए, ठीक है, सोल्व करो, बताओ इंडोनेशिया की करेंसी क्या है। चलिए, तो इंडोनेशिया की करेंसी क्या है, आंसर है रुपया, ठीक है। इंडोनेशिया का जो कैपिटल है इस समय काली मंथन जो कैपिटल है, दिमाग पर रखिए, पहले हुआ करता था, ठीक है, दूसरा कैपिटल ना, बताइए। बांग्लादेश हमारे देश के कौन से राज्य के साथ अपनी बाउंड्री लाइंस नहीं बनाएगा? बड़ी कॉमन सी बात है, झारखंड बिल्कुल अंदर जाके है तो बांग्लादेश के साथ कहां टच होगा, ठीक है। वैसे भी बांग्लादेश वेस्ट बंगाल के साथ, ठीक है, आसाम के साथ, त्रिपुरा के साथ और मेघालय के साथ जुड़ता है, ठीक है, इन सभी के साथ जुड़ता है, झारखंड के साथ नहीं जुड़ सकता। बड़ी कॉमन इमेजिनेशन की बात है कि झारखंड तो नहीं हो सकता, है ना। एक और क्वेश्चन देखिए, बताइए, थोड़ा ना माइंड को एक्टिव रख रख के पढ़ना सीखो। जैसे आप इस क्लास में पढ़ रहे हो ना, 200 रैपिड फायर है, शब्द ये रैपिड फायर इसलिए लिखा है कि आप हर क्वेश्चन को लगातार देखो स्पीड में, अपने आप कवरेज होगा। और 7 दिन लगातार देखो 7 पीएम पर ही, फिक्स टाइमिंग रखिए 7 PM. International day of non violence observe किया जाता है किस दिन, जल्दी से बताएगा। International day of non violence किस दिन ऑब्जर्व किया जाता है? चलिए 2 अक्टूबर को ऑब्वियसली महात्मा गांधी जी से ही संबंधित रहेगा, है ना। Mahatma Gandhi ji is the biggest example of non violence in the world अगर बोला जाए तो उसी हिसाब से 2 अक्टूबर इसका आंसर है। देखो पानी में जो टेम्पररी हार्डनेस होती है, परमानेंट और टेम्पररी दोनों के अलग अलग क्वेश्चन रहते हैं। कह रहा है टेम्पररी हार्डनेस किसकी प्रेजेंस की वजह से, बताइए टेम्पररी हार्डनेस जो है किसकी प्रेजेंस की वजह से है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बताइए, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? टेम्पररी हार्डनेस किसकी प्रेजेंस की वजह से, आंसर है इस क्वेश्चन का कैल्शियम बाइकार्बोनेट। किसकी प्रेजेंस की वजह से? कैल्शियम बाइकार्बोनेट की प्रेजेंस की वजह से है temporary hardness. Very important question, ठीक है, बहुत महत्वपूर्ण सवाल। एक और क्वेश्चन देखिए, इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन के हेडक्वार्टर कहां पे हैं, बताइए आंसर क्या है? इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन, जो भी बच्चा आया है कंटिन्यूटी बनाओ, बहुत सारे क्वेश्चन होने हैं अभी, 200 रैपिड फायर का मैराथन चल रहा है, ठीक है, बताओ आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? इंटरनेशनल मैरीटाइम जहां पे ये मैरीटाइम आया है, क्या होगा आंसर बताइएगा। ठीक है, इंटरनेशनल मैरीटाइम हेडक्वार्टर कहां पे होंगे? सोल्व करो, बताओ आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है दोस्तों, जल्दी से बताइएगा। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर है इंटरनेशनल मैरीटाइम के हेडक्वार्टर कहाँ पे है? लंदन यूके में। एक और क्वेश्चन देखिएगा, बताइए। करंट अफेयर है, क्लोरिस लेकमैन, हाल फिलहाल में इनका निधन हुआ है। ऑबिचुरी का क्वेश्चन है, करंट अफेयर में आ सकता है कि भाई किस प्रोफेशन से संबंधित थे क्लोरिस लेचमैन जो है, किस प्रोफेशन से संबंधित थे? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बताइए। इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? क्लोरिस लेचमैन किस प्रोफेशन से संबंधित रहे, आंसर क्या है? चलिए दोस्तों आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? इस क्वेश्चन का आंसर है एक्टर थे। ठीक है, एक्टर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जा सकता है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा। In which city is the Jolly Grant airport based? ठीक है, बताइए कौन से शहर में जोली ग्रांट एयरपोर्ट है, बताइए। नाम सुना है क्या? बताइए जोली ग्रांट एयरपोर्ट कहाँ पे? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? थोड़ा मुश्किल क्वेश्चन हो गया लेकिन बताओ आंसर क्या होगा। ठीक है, जोली ग्रांट एयरपोर्ट कहाँ पे, जल्दी से बताइए, सोल्व करो, बताओ आंसर क्या है, जोली ग्रांट एयरपोर्ट कहाँ पे। चलिए दोस्तों आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? जोली ग्रांट एयरपोर्ट कहाँ पे है? इस क्वेश्चन का आंसर है देहरादून। ठीक है, देहरादून इसका आंसर। एक और क्वेश्चन देखिए, अगर माउंट किलीमंजारो कौन से देश में, कमेंट करो, बताओ आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। ठीक है, माउंट किलीमंजारो कौन से देश में? चलो अगर मैं बात करूं माउंट किलीमंजारो, खैर ये तंजानिया ऑप्शन में एक तो दे रखा है। माउंट किलीमंजारो दुनिया के सबसे हार्श माउंटेन में से एक है, ठीक है, है ना। माउंट किलीमंजारो तंजानिया में बहुत सारे वर्ल्ड रिकॉर्ड तंजानिया से संबंधित, माउंट किलीमंजारो से संबंधित हैं, साउथ अफ्रीका के कॉन्टिनेंट में। ठीक है, बताइए कौन सी गेम को पहले ब्रिटिश एम्पायर्स गेम कहा जाता था? बताइए कौन सी गेम को पहले ब्रिटिश एम्पायर्स गेम कहा जाता था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आंसर क्या है बेटा? ध्यान रखो, मैं आपको ना यहाँ पे इस क्लास के बाद साढ़े आठ बजे दस नए टॉपिक का मैराथन करा रहा हूं, साढ़े आठ बजे। कहां पे लिंक मिलेगा? टेलीग्राम चैनल पे लिंक मिलेगा, भूलना मत क्लासेस। आज तो खैर एक, एक या दो टॉपिक होने वाले हैं, कल मैराथन होगा। ठीक है, सुबह सात बजे स्टार्ट कर देंगे, रात को भी मैराथन होंगे, सुबह तो है ही है, करंट अफेयर के होंगे सुबह, बहुत जरूरी। कॉमनवेल्थ गेम्स इसका आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिए, महावीर चक्र अवार्ड जो है इस साल का, ठीक है, मरणोपरांत, बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण सवाल, शत प्रतिशत आने के चांसेस है इसके कि भाई इस साल का महावीर चक्र मरणोपरांत किसे मिला।
शत प्रतिशत चांसेस आने के, ठीक है। आंसर क्या है दोस्तों इस क्वेश्चन का? ठीक है, बी संतोष बाबू इसका आंसर है, इन्हें मिला है, ठीक है, ब्रेवरी के लिए। तो आंसर है इस क्वेश्चन का बी संतोष बाबू, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। ये है टेलीग्राम चैनल, जब क्लास एंड होगी या जब भी आप, ठीक है, लीव आउट करते हैं तो इस टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लें, सो डैट आप रेगुलर पढ़ पाए। बताइए, ये वैष्णो देवी टेम्पल खैर जम्मू कश्मीर में, ठीक है, आसान हो गया कुछ ज्यादा ही। बताइए, इंडिया का नेवल फास्ट अटैक क्राफ्ट है इनफैक्ट एट वन, ठीक है, जो कि किस क्लास से है? एम केन सेकंड क्लास से। इसको ना डीकमीशन किया गया है क्योंकि ये कब से यूज हो रहा है, तो अब इसे क्या कर दे, डीकमीशन का मतलब होता है कि हमने इसे यूज करना बंद कर दिया, ठीक है, पर्पसफुल जो है इसका खत्म हो गया, पर्पस इसका खत्म हो गया। ऐसे ही कमीशन भी यूज किया जाता वर्ड, है ना। डीकमीशन कहाँ पे किया गया जल्दी से बताइएगा। सवाल ये भी आता है कमीशन कहाँ पे किया गया, सवाल ये भी आता है डीकमीशन कहाँ पे किया गया, जल्दी से बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है, बताइए आंसर क्या है, कहाँ पे डीकमीशन किया गया, आंसर क्या है। चलिए, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है दोस्तों, डीकमीशन किया गया मुंबई में, ठीक है, मुंबई में डीकमीशन किया गया है। अगाती एयरपोर्ट कौन सी स्टेट में, कुछ ज्यादा ही आसान क्वेश्चन, लक्षद्वीप में है क्या अगाती एयरपोर्ट? बताइए, मुझे याद नहीं आ रहा, आप बताइए क्या लक्षद्वीप है इसका आंसर? क्या इसका आंसर लक्षद्वीप है? अगाती एयरपोर्ट का आंसर लक्षद्वीप है, जल्दी से बताइए, ठीक है। I am not able to recall, आप बता दें आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, लक्षद्वीप। चलिए, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है दोस्तों, ठीक है, लक्षद्वीप ही इसका आंसर है, ठीक है, लक्षद्वीप ही इसका आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिए, बताइए, what is the capital of Nigeria? बताइए नाइजीरिया की कैपिटल क्या है, जल्दी से बताइए नाइजीरिया की कैपिटल क्या है, महत्वपूर्ण सवाल, ठीक है, बताइए नाइजीरिया की कैपिटल क्या है। इसमें एक अबूजा दे रखा है, क्या इसका आंसर ये है? जल्दी से बताइए, क्या अबूजा कैपिटल है नाइजीरिया की? ठीक है, बताइए, काम्पला तो नहीं है, ठीक है, काम्पला युगांडा की है, कायरो भी नहीं है, इजिप्ट की है, तो भाई ये दो तो हो नहीं सकते, युगांडा और इजिप्ट, ठीक है, तो बसता क्या है, अबूजा, ठीक है। अगर हमें एलिमिनेशन करना हो ना वो भी कर सकते हैं, जैसे हमें हमारे पास दो इन्फॉर्मेशन थी, ठीक है, इसको भी इग्नोर करके आप उन लोग आंसर निकाल सकते हैं, बड़ी आसानी से निकल जाते हैं आंसर। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। इंडियन आर्मी डे किस दिन ऑब्जर्व किया जाता है? खैर कुछ ज्यादा ही आसान क्वेश्चन, इंडियन आर्मी डे किस दिन ऑब्जर्व किया जाता है? बताइए, इंडियन आर्मी डे किस दिन ऑब्जर्व किया जाता है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ठीक है, चलो आंसर क्या है बताइए, इंडियन आर्मी डे ऑब्जर्व किया जाता है किस दिन?
चलिए तो शेयर करो बेटा साथ के साथ। आंसर है इंडियन आर्मी डे ऑब्जर्व किया था 15 जनवरी को, ठीक है, 15 जनवरी को ऑब्जर्व किया था इंडियन आर्मी डे। एक और क्वेश्चन देखिएगा, यूनाइटेड ने, बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, United Nation Industrial Development Organisation जो है इसके हेडक्वार्टर कहां पे? बेटा याद रखना, कल जो आप सुबह सात बजे से या छह बजे से क्लासेस देखोगे वो लाइव क्लासेस देखना, ठीक है, क्योंकि हम लाइव क्लासेस में बहुत सारा कंटेंट और ऐड करने वाले हैं, सुबह सुबह से ही शुरू कर देंगे क्लासेस को, ठीक है। लिंक कहां पे आएगा? इस टेलीग्राम चैनल पे आएगा, भूलेगा मत, ठीक है। आंसर इस क्वेश्चन में वेना ऑस्ट्रिया, वेना ऑस्ट्रिया में इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी के भी हेडक्वार्टर है, ठीक है, और भी बहुत सारे ओईसीडी के भी हेडक्वार्टर, जल्दी से होतेगा। साउथ अफ्रीका की सबसे बड़ी सिटी कौन सी है जो कि गोल्ड माइंस के लिए भी फेमस है? बताइए, साउथ अफ्रीका की सबसे बड़ी सिटी कौन सी है जो कि गोल्ड माइंस के लिए भी फेमस है? कमेंट करो, बताओ आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? तो गोल्ड माइंस के लिए भी फेमस है। आंसर क्या है? थोड़ा मुश्किल क्वेश्चन है, जोहानिसबर्ग इसका आंसर है, ठीक है, जोहानिसबर्ग इसका आंसर है, ठीक, गोल्ड माइन के लिए फेमस है और सबसे बड़ी सिटी है साउथ अफ्रीका की, तो आंसर हो गया जोहानिसबर्ग, ठीक है। एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है। एबनॉर्मल कंस्टेंट ऑफ यूरिन, देखिए यूरिन में क्या एल्ब्यूमिन होता है? ठीक, क्या यूरिन में एल्बुमिन होता है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बताइए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चलिए तो आंसर है एल्ब्यूमिन, इसका आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? टीका ये क्वेश्चन नहीं करना है क्योंकि इसका आंसर भी गलत दे रखा है, ठीक है। चलिए तो इसका आंसर ये है ग्राउंड नट्स, ठीक है, वैसे हटा दो, टीका डिसीज ग्राउंड नट से संबंधित बताएगा। बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का आंसर बताइए, ये क्वेश्चन आने के चांसेस है, ठीक है। बेटा ईयर बुक जो रिलीज किया गया है मई बीस इक्कीस में इस साल, ये ईयर बुक किस राइटर का है? जल्दी से, बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, ये किस राइटर का ईयर बुक है? जल्दी से बताएं आंसर क्या है, ये ईयर बुक किस राइटर का है? चलिए तो आंसर है इस क्वेश्चन का, ईयर बुक किस राइटर का है अगर आपसे पूछा जाता है तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है दोस्तों? ईयर बुक किसका है पहले आप कमेंट करें, अच्छा क्वेश्चन है बहुत ज्यादा, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है कि दोस्तों ये ईयर बुक है सेठ, ठीक है, रोजन, ठीक है, सेठ रोजन जो है इनका ईयर बुक है, महत्वपूर्ण सवाल है, ठीक है। ये अच्छा क्वेश्चन था, ऐसे क्वेश्चन अभी और होंगे, लगातार करेंगे, 200 रैपिड फायर की क्लास है, बहुत क्वेश्चन होने हैं अभी। बताइए आंसर क्या है? इंडिया का जो सबसे पहला एक्सपेरिमेंटल टेलीकम्युनिकेशन सैटेलाइट एप्पल था वो कहां से लॉन्च किया गया था? जल्दी से बताएगा। इंडिया का था लेकिन लॉन्च ऑब्वियसली हमें बाहर से करना पड़ा था। बताइए कहां से लॉन्च किया गया था इंडिया का सबसे पहला टेलीकम्युनिकेशन सैटेलाइट? चलिए आंसर क्या है?
चलिए दोस्तों आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? इस क्वेश्चन का आंसर है फ्रेंच जूनियर, इसका आंसर है फ्रेंच जूनियर इसका आंसर। एक और क्वेश्चन देखिएगा, किचन बर्ड सेंचुरी अगर मैं बात करूं तो ये कहां पे लोकेटेड है बताइए। किचन बर्ड सेंचुरी जो है ये कहां पे लोकेटेड है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बताइए। Where it is located, Khichan bird sanctuary कहां पे लोकेटेड है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है कमेंट करिए, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन। चलिए तो ये लोकेटेड है, लोकेशन इसकी क्या है, ठीक है, राजस्थान इसकी लोकेशन है। क्या इसकी लोकेशन है? राजस्थान इसकी लोकेशन है। महत्वपूर्ण सवाल, बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण सवाल। आंसर है इस क्वेश्चन का, बताइए। पवित्रो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कौन सी स्टेट में, बताइए कौन सी स्टेट में पवित्रो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, पवित्रो, ठीक है, वैसे नाम से पता चल रहा है इसका आंसर क्या हो सकता है। पवित्रो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कौन सी स्टेट में, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बेटा, पवित्रो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कौन सी स्टेट में, आसाम में। एक और क्वेश्चन देखिएगा, ठीक है, स्वीट फॉल कहाँ पे है, कौन सी स्टेट में है स्वीट फॉल, जल्दी से बताइए किस स्टेट में है स्वीट फॉल, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है कमेंट करिए। चलिए अगर मैं बात करूँ ना स्वीट फॉल किस स्टेट में है, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है कि भाई स्वीट फॉल है स्टेट कौन सा, मेघालय, ठीक है, मेघालय इसका आंसर है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, सोल्व करते जाइए, ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन सोल्व करो। आप इतना वैरायटी ऑफ क्वेश्चन देख रहे हो, ये रोज 200 क्वेश्चन होते हैं। कल हम सुबह 6 या 7 बजे से लगातार क्वेश्चन करेंगे तो हमारे एक ही दिन में 2000 क्वेश्चन हो जाएंगे, लगातार करेंगे तो। मैं तो सुबह स्टार्ट कर दूंगा, अगर आप सुबह से लेके आखिर रात तक पढ़ लोगे ना कल, आपका mts gd का रिवीजन कल ही तय है, ठीक है, वेडनेसडे को और एक फ्राइडे को, ठीक है, दो दिन रखूंगा, वेडनेसडे और फ्राइडे लगातार सुबह से लेके रात तक, ठीक है, कल और फ्राइडे को दोनों में अलग अलग पोर्शन होगा, अलग अलग कंटेंट होगा, ठीक है। बताइए विंचेस्टर कप की अगर मैं बात करूं तो किस खेल से संबंधित है, जल्दी से बताइए आंसर क्या है। विंचेस्टर कप जो है किस खेल से संबंधित है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। चलिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, विंचेस्टर कप संबंधित है किससे, पोलो से, ठीक है, पोलो से संबंधित है। इजरा कप जो है ना बड़ा फेमस है, इजरा कप, इजरा कप भी पोलो से ही संबंधित है, क्या पता इजरा पूछ ले विंचेस्टर की जगह, तो ध्यान रखिएगा इजरा भी पूछा जा सकता है विंचेस्टर की जगह। भारत अपनी लैंड बाउंड्रीज कितने देशों के साथ, बचपन में एमबीए सुना होगा आपने, तो उस हिसाब से आंसर क्या है, 7 है, ठीक है, बचपन में एमबीए, ठीक है, उस हिसाब से देख लेना कितना है, ठीक है, बचपन में बीए याद रख लीजिएगा, तो 7 इसका आंसर है। आसान क्वेश्चन। बांग्लादेश हो गया, चाइना हो गया, पाकिस्तान हो गया, म्यांमार हो गया, ठीक है, ऐसे काउंट कर लीजिएगा एक बारी। चलिए तो आसान है क्वेश्चन बहुत ज्यादा। जीएमसी बाल योगी एथलेटिक स्टेडियम कौन से शहर में, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, बताइए आंसर क्या है।
चलिए दोस्तों आंसर क्या है? अगर आपसे पूछा जाता है कि भाई जीएमसी बाल योगी स्टेडियम जो है कहाँ पे है, है ना, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है दोस्तों? ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर है ये बाल योगी कहाँ पे है, तो ये हैदराबाद में, ठीक है, हैदराबाद में है जीएमसी, ठीक है, बाल योगी स्टेडियम कहाँ पे, हैदराबाद में है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। मिरेकल एट हैप्पी बाजार, ये जो व्यक्ति हैं रस्किन बॉन्ड है, इनका किताब है ये, इतना फेमस है क्योंकि रस्किन बॉन्ड को अभी साहित्य सम्मेलन अवार्ड में भी, ठीक है, इंग्लिश के लिए अवार्ड मिला है, सभी जानते होंगे रस्किन बॉन्ड का लेटेस्ट करंट अफेयर है, ठीक है, इंग्लिश लैंग्वेज में इन्हें मिला है। तो इनकी बुक्स का ध्यान रखना एग्जाम्पल के तौर पर miracle at happy Bazaar, Ruskin Bond. Amitav Ghosh की एक किताब इंपॉर्टेंट है, चेतन भगत का 400 डेज वाला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये तीन चार क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, बताइएगा। ठीक है, राज्यसभा को कौन डिसोल्व कर सकता है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? Who can dissolve the Rajya Sabha, जल्दी से बताएं आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। ठीक है, who can dissolve the Rajya Sabha, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चलिए तो बड़ा आसान question, who can dissolve the Rajya Sabha, तो आंसर है इस क्वेश्चन का no one can dissolve the Rajya Sabha को डिसोल्व कैसे किया जा सकता है? राज्यसभा एक परमानेंट हाउस है, ठीक है, no one can dissolve the Rajya Sabha. एक और क्वेश्चन देखिए इसको, लोकसभा को डिसोल्व किया जा सकता है। एक किश्तवाड़ नेशनल पार्क कहाँ पे है? क्या ये कश्मीर में है? क्या किश्तवाड़ कश्मीर में है? जल्दी से बताइएगा बेटा, बहुत क्वेश्चन होने हैं अभी तो क्वेश्चन पूरे हुए ही नहीं, 200 क्वेश्चन का रैपिड फायर है, लगातार पढ़ोगे तो होगा। इसके बाद आपको साढ़े आठ बजे मैं अनअकैडमी पे टॉपिक वाइज क्लास कराऊंगा, टेलीग्राम चैनल पे लिंक आएगा, जरूर देख लीजिएगा। काम की क्लास है, बहुत अच्छा टॉपिक है आज का, ठीक है। आज रिवर्स और सिटीज सारी खत्म करेंगे। जम्मू कश्मीर इसका आंसर है, कश्मीर में एग्जैक्टली, ठीक है, जम्मू में नहीं है, कश्मीर में है, बताएगा। पर्ल हार्बर जो कि एक अमेरिकन नेवल एयरफोर्स है, इस पर किस देश ने अटैक किया था, बताइएगा आंसर क्या है। ये इसमें ना एक क्वेश्चन और आता है, वो भी मैं आपको बता देता हूं। एक क्वेश्चन ना और आता है इस पे, क्या सवाल आता है? पहले तो आसान है, सब जानते हैं वर्ल्ड वॉर के समय में जापान ने अटैक किया था कि ये जो पर्ल हार्बर है ना, ये कहाँ पे है दोस्तों? हवाई आइलैंड में, ठीक है, हवाई आइलैंड में है, ठीक है, हवाई आइलैंड में। एक और क्वेश्चन देखिए, लोधी गार्डन कहाँ पे है बताइए? क्या लोधी गार्डन दिल्ली में? बेटा सेशन को लाइक और शेयर करिएगा सारे के सारे बढ़िया तरीके से, ठीक है। बताइए लोधी गार्डन कहाँ पे है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चलिए तो लोधी गार्डन की अगर बात करी जाए तो दोस्तों आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? दिल्ली, ठीक है, दिल्ली इसका आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिए, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। कौन सा बड़ा आसान question, first ever chief compliance officer बनाए गए हैं हेनरी मोनिस, पहली बार बनाया चीफ कंप्लायंस ऑफिसर। सवाल पूछा जा रहा है कौन सी कंपनी के द्वारा chief compliance officer Henry Moniz को बनाया गया। बहुत प्यारा सवाल है, ठीक है, बताइए बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। अच्छा मुझे एक बार बताओ कल कौन कौन जो है पूरी मैराथन रिवीजन में आने वाला है सुबह से लेकर शाम तक? एक बार ही भाई बिल्कुल डेडिकेटेड बच्चे चाहिए। कल अगर आपने कर ली ना रिवीजन, कल और फ्राइडे दोनों दिन होंगे, अलग अलग कंटेंट रहेगा, दो दिन में हो सकती है पॉसिबली। यस का कमेंट करिएगा कौन सुबह से लेके शाम तक रात तक प्रॉपर रिवीजन करने वाला है। हर एक link Telegram channel Aman sir wifistudy पे आएगा, जल्दी से कमेंट करिएगा सारे के सारे। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? फेसबुक का है, ठीक है, फेसबुक इसका आंसर। बेटा कोशिश करना, जितनी कोशिश उतना ही प्रयास और उतना ही, ठीक है, फल मिलता है, ठीक है। चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? न्यूंगन फिंग ट्रोंग जो है री इलेक्ट किए गए हैं कम्युनिस्ट चीफ किस देश के? बताएं आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, ठीक है जी, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, किस देश के कम्युनिस्ट चीफ? तो आंसर, अब ये सात बजे वाली क्लास तो दमदार हो ही चुकी है आपके लिए, वियतनाम इसका आंसर है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये जो व्यक्ति हैं वियतनाम से संबंधित बहुत इंपॉर्टेंट है, इनके ऊपर क्वेश्चन आने के चांसेस हैं, ठीक है। आंसर इस क्वेश्चन का ये, ये तो क्लास होगी बेटा, ये तो सात दिन लगातार सात मैराथन है, सुबह की बात कर रहा हूं मैं, सुबह की बात कर रहा हूं, ठीक है। सिल्वेस्टर जो है ल्यूंगा, ये प्राइम मिनिस्टर बनाए गए थे, ठीक है, अभी हाल फिलहाल में इन्होंने रिजाइन किया है, ठीक है। बताइए कौन से देश के प्राइम मिनिस्टर थे जिन्होंने रिजाइन किया है, बताइए। सिल्वेस्टर ल्यूंगा जो है किस देश के प्राइम मिनिस्टर थे जिन्होंने रिजाइन किया है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट करिएगा, किस देश के प्राइम मिनिस्टर थे जिन्होंने रिजाइन किया है। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, सिल्वेस्टर ल्यूंगा जो है किस देश के, ठीक है, प्राइम मिनिस्टर थे? तो आंसर है डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कोंगो, ठीक है, किसके? डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कोंगो के जो है प्राइम मिनिस्टर थे जिन्होंने हाल फिलहाल में जो है रिजाइन किया है। कोंगो आपने सुना होगा, बहुत खतरनाक देशों में से एक माना जाता है, अभी भी अनसिविलाइज्ड है, ठीक है। बताइए इस क्वेश्चन का आंसर, करंट अफेयर। हाँ जी, शिवम सहकारी बैंक जो है इसका हाल फिलहाल में आरबीआई ने लाइसेंस ही कैंसिल कर दिया, बैंकिंग लाइसेंस जो है कैंसिल, ठीक है, ओके बाय टाटा टाइप कर दिया है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, किस राज्य में है, जल्दी से बताएगा, ठीक है, कौन से राज्य में बेस्ड है, हेडक्वार्टर कहां पे था शिवम सहकारी बैंक का जिसका आरबीआई ने लाइसेंस कैंसिल करा है। जैसे अभी यूको बैंक का आपने सुना होगा, ऐसे ही शिवम जो सहकारी बैंक है, आंसर इस क्वेश्चन का महाराष्ट्र में बेस्ड था ये, ठीक है, जिसका जो लाइसेंस है आरबीआई के द्वारा कैंसिल किया जा चुका है, ठीक है, आरबीआई के द्वारा कैंसिल किया जा चुका है। बताइए महानदी कौन से राज्य से ओरिजिनेट करता है?
बताइए महानदी जो है कौन से राज्य से? बेटा शेयर और लाइक करिएगा सारे के सारे, बताओ आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, पार्टिसिपेट करो, लगातार क्लास हो गया अभी, ठीक है। अगर पूछा रहा है भाई महानदी कौन से राज्य से ओरिजिनेट करता है तो आसान क्वेश्चन हो गया कुछ ज्यादा ही। एक और क्वेश्चन देखिए, बताइए वर्ल्ड म्यूजियम डे किस दिन ऑब्जर्व किया जाता है? बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, ठीक है, बताएं आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। बेटा ये सब क्वेश्चन मैं आपको इस चीज की अश्योरिटी देता हूं ना, आप कल की सुबह से लेकर शाम तक मैराथन पढ़ लो और सात बजे सात दिन लगातार ये मैराथन पढ़ लो, ठीक है, बहुत बेनिफिट है आपको, है ना। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? वर्ल्ड म्यूजियम डे ऑब्जर्व किया जाता है किस दिन? इस क्वेश्चन का आंसर है अठारह मई को ऑब्जर्व किया जाता है वर्ल्ड म्यूजियम डे, ठीक है, अठारह मई को ऑब्जर्व किया जाता है वर्ल्ड म्यूजियम डे। एक और क्वेश्चन देखिए, World neglected tropical disease day observe किया जाता है किस दिन? जल्दी से बताएं आंसर क्या है। World neglected tropical disease day. चलिए तो इस क्वेश्चन देखो यार, निग्लेक्टेड है तो निग्लेक्टेड थोड़ा आखिर में होगा, वैसे तो खैर सारे आखिर में दे रखे हैं, ठीक है। तीस जनवरी इसका आंसर है कि भाई तीस जनवरी को निग्लेक्टेड डिसीज डे जो है बनाया जाता है। आसान क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है, ठीक है। World neglected tropical disease है, देखिए ये वो डिसीज है जो कि एशिया के जोन में होती हैं, ऐसी डिसीज को पूरा वर्ल्ड जो है इग्नोर करता है, ठीक है। अगर कोरोना वायरस सिर्फ एशिया में हुआ जाता ना तो कोरोना वायरस का भी इलाज इतनी जल्दी ना निकलता, क्योंकि पता है वेस्टर्न वर्ल्ड इंपैक्टेड है, इसी वजह से इलाज जल्दी निकला है। देखिए ये तो अपना करंट अफेयर है अभी का, ठीक है। बताइएगा वर्ल्ड रेबीज डे किस दिन मनाया जाता है, किस दिन मनाया जाता है जल्दी से बताइए। अट्ठाईस तारीख कौन सा महीना, अट्ठाईस तारीख कौन सा महीना, क्या इस क्वेश्चन का आंसर आज का है क्या बेटा? ये आज का है अट्ठाईस सितंबर, यानी कि आज के दिन वर्ल्ड रेबीज डे ऑब्जर्व किया जाता है। आसान क्वेश्चन है, पता होना चाहिए कि जो वर्ल्ड रेबीज डे है वो किस दिन ऑब्जर्व किया जाता है, आज के दिन ऑब्जर्व किया जाता है, ठीक है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर है ये, इस क्वेश्चन का आंसर कि भाई आज की तारीख में एक और क्वेश्चन देखिए बताएगा, ठीक है। Guitarist and the founding member of the Animals Hilton Valentine passed away, ये किस देश से संबंधित है? जल्दी से बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, किस देश से संबंधित थे, ठीक है। ये व्यक्ति हैं हिल्टन, ठीक है, वैलेंटाइन, ठीक है, इनका निधन हुआ है, ये एक फाउंडिंग मेंबर थे द एनिमल्स के, ठीक है। सवाल ये पूछा जा रहा है किस किस देश से संबंधित, जल्दी से बताइएगा आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। आंसर है इस क्वेश्चन का यूके, ठीक है, यूके इसका आंसर। बेटा पार्टिसिपेट करो, शेयर करो सारे के सारे, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का बताइए, सोल्व करिए।
नए चेयरमैन बनाए गए Mahindra and Mahindra financial services के, कौन नए चेयरमैन कौन बनाए गए Mahindra and Mahindra financial services के नए चेयरमैन बताइए जल्दी से। ठीक है, new chairman of Mahindra and Mahindra financial services. तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है, अनिश शाह। ठीक है, अनिश शाह जो है नए चेयरमैन बनाए गए, ठीक है, financial and financial services Mahindra. ठीक है, चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, ये जो व्यक्ति हैं री इलेक्ट किए गए प्रेसिडेंट कौन सी स्पोर्ट्स बॉडी के? पता है हमारे देश का कौन सा स्पोर्ट्स बॉडी है जिसके ये प्रेसिडेंट इलेक्ट किए गए, री अपॉइंट किए गए? चलिए, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ये री अपॉइंट किए गए president of which of the following boxing federation of India. ठीक है, बॉक्सिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के नए प्रेसिडेंट री इलेक्ट किए गए हैं। बताइए लैंड ऑफ ब्लैक डायमंड किसे कहते हैं? कौन से शहर को land of black black diamond मतलब कोयले की बात हो रही है। आंसर क्या होगा इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइए। ठीक है, बताइए लैंड ऑफ ब्लैक डायमंड किसे कहा जाता है? सोल्व करिए, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। लैंड ऑफ ब्लैक डायमंड किसे कहा जाता है, बताइए आंसर क्या है। बेटा अभी ना साढ़े आठ बजे क्लास भी होगी, टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना जो भी बच्चा देख रहा है, Aman sir wifistudy, so that आपको पीडीएफ भी मिल सके और आपको लिंक्स भी मिल सके क्लास के। ठीक है, अब ये land of black diamond answer है, एस्नोल्सो इसका आंसर है। धनबाद मत लगाइएगा बेटा, धनबाद लगाते हो ना वो आपका क्वेश्चन आता है कि, ठीक है, कोल कैपिटल ऑफ इंडिया पूछा है ना, तब आप धनबाद आंसर लगाएं, अदरवाइज आप धनबाद आंसर ना लगाएं। ठीक है, कोल कैपिटल ऑफ इंडिया अगर आपसे पूछता है तब आप आंसर धनबाद लगाएं, अदरवाइज आप धनबाद आंसर ना लगाएं। इजी क्वेश्चन है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, दो फरवरी को ऑब्जर्व किया जाता है वर्ल्ड वेटलैंड डे, है ना। इस बार का थीम जो है कितना रहा, जल्दी से बताइएगा। दो फरवरी को ऑब्जर्व किया जाता है वर्ल्ड वेटलैंड डे, इस बार का थीम क्या रहा, जल्दी से बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। ठीक है, वर्ल्ड वेटलैंड डे का इस बार का थीम क्या रहा, बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, बहुत महत्वपूर्ण सवाल है कि भाई वर्ल्ड वेटलैंड डे जो है इस बार का थीम क्या रहा। तो इस क्वेश्चन का आंसर है दोस्तों, आंसर है वेटलैंड एंड द वाटर। ठीक है, बहुत सारी इस बारी वेटलैंड साइट जो है, ठीक है, रामसर साइट जो है घोषित की गई हैं, तीन चार के आसपास जो है रामसर साइट इस बारी घोषित की गई है लेटेस्ट में। एक और क्वेश्चन देखेगा, बताइएगा वर्स्ट ईयर ऑन रिकॉर्ड बीस बीस को घोषित किया गया था कि भाई पूरी दुनिया में, ठीक है, अब तक का सबसे बेकार ईयर बीस बीस को घोषित किया गया, बहुत नुकसान हुआ हम सभी जानते हैं। कौन सी ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा, बताइए कौन सी ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा वर्ल्ड, ठीक है, वर्स्ट ईयर ऑफ द, ठीक है, घोषित किया गया। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का?
चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है दोस्तों? इस क्वेश्चन का आंसर वर्ल्ड टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन इसका आंसर है, ठीक है। World tourism organisation, world trade organisation जो टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन है उसके द्वारा किया गया। Roseau is the capital of which of the following country? Roseau कौन से देश की कैपिटल है? बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? रूसो कौन से देश की कैपिटल है? इस क्वेश्चन का आंसर बताइए सारे के सारे। चलिए तो रूसो कौन से देश की कैपिटल है? तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? Roseau is the capital of Dominica, ठीक है। एक और क्वेश्चन देखिए, बताइए बताइए what is the currency of Lebanon? बताएं लेबनान की करेंसी क्या है, जल्दी से बताइएगा लेबनान का करेंसी क्या है? क्या लेबनान का करेंसी भी यूरो है? क्या लेबनान का करेंसी भी यूरो है या कुछ और होगा, पैसो होगा? बताइए क्या होगा आंसर। लेबनान का करेंसी क्या है? बेटा लगातार सात दिन पढ़ोगे ना, सात बजे टाइमिंग भी सेवन पी एम है, होगा भी लगातार सात दिन ये मैराथन, और रैपिड फायर है। सुबह अभी जो सात बजे क्लास स्टार्ट हुई थी, ठीक है, आप देख सकते हो। कल भी अगर आओ तो सात बजे आइएगा, बढ़िया तसल्ली से देखिएगा, ठीक है। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा, Aman Sir wifistudy। पाउंड इसका आंसर है, ठीक है। यहाँ पे गलती होती है कि लेबनान को, ठीक है, कुछ बच्चे यूरोपियन यूनियन में काउंट कर देते हैं, तो आंसर इसका पाउंड है। एक और क्वेश्चन देखिए, ये क्लास हो रही है 200 रैपिड फायर, सात दिन लगातार सात बजे, ठीक है, 200 रैपिड फायर जिसमें सब कुछ कवर हो रहा है, ठीक है। कहां पे? wifistudy पे डेली सात बजे। बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? H2O का वैल्यू कितना होगा? H2O का वैल्यू कितना होता है? बड़ी कॉमन सी बात है, H2O का वैल्यू कितना होता है? कमेंट करिएगा H2O का वैल्यू कितना होता है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। इसके बाद कराऊंगा मैं आपको जो आपकी फ्री क्लास है ना अनअकैडमी की, वो होगी आपकी, ठीक है। इसके बाद आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइए। H2O का मोल वैल्यू कितना है? तो आंसर है 18 ग्राम। कुछ ज्यादा ही आसान क्वेश्चन है कि 18 ग्राम जो है H2O का मोल वैल्यू, ठीक है। चलिए तो एक और क्वेश्चन देखिए, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। इंटरनेशनल लिटरेसी डे ऑब्जर्व किया जाता है किस दिन? जल्दी से बताइए किस दिन हम इंटरनेशनल लिटरेसी डे ऑब्जर्व करते हैं, जल्दी से बताएं आंसर क्या है। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? इंटरनेशनल लिटरेसी डे ऑब्जर्व किया जाता है 8 सितंबर को। खैर ये आसान क्वेश्चन है, इंटरनेशनल लिटरेसी डे 8 सितंबर को ऑब्जर्व किया जाता है। महत्वपूर्ण भी है सवाल और आसान भी है, ठीक है, दोनों ही चीजें। चलिए तो एक और क्वेश्चन देखिए इसी बात पे, पता है टेहरी डैम कौन सी स्टेट में है? बहुत बार टेहरी बांध जो है टूटा है जिसकी वजह से बहुत नुकसान हुआ है, क्या ये बताइए किस स्टेट में टूटा है, जल्दी से बताइए। टेहरी बांध उत्तराखंड में या किसी और स्टेट में, जल्दी से बताइएगा आंसर क्या है। टेहरी बांध।
चलिए दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर है टेहरी बांध जो है उत्तराखंड में बहुत फेमस है। बेटा पीडीएफ जो है आ जाएगी, Telegram channel Aman sir wifistudy search कर लो, ज्वाइन कर लो, पीडीएफ आ जाए। पीडीएफ की टेंशन क्यों लेते हो? कल इतनी सारी क्लासेस होंगी, आपका इतना क्वेश्चन रिवाइज होगा, कल सुबह से लेके रात तक क्लासेस है। जो सुबह जुड़ गया वो रात तक पढ़ पाए, बस इतनी हिम्मत कर लेना, कवर सब कुछ हो जाएगा। नालंदा और विक्रमशिला यूनिवर्सिटी जो है बुद्धिस्ट यूनिवर्सिटीज को किसने पैट्रोनाइज किया था, किसके द्वारा इसका संरक्षण किया गया, पैट्रोनाइज किया गया? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, किसके द्वारा इसे पैट्रोनाइज किया गया? तो आंसर है इस क्वेश्चन का आंसर है पालास। ठीक है, पालास इसका आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिए, ठीक है, मोहाली क्रिकेट ग्राउंड पंजाब में इतना फेमस है, मोहाली क्रिकेट ग्राउंड इंडिया और पाकिस्तान के बहुत मैच हुए यहाँ पे। बताइए सलाइवा हेल्प करता है किसके डाइजेशन में? बड़ा आसान क्वेश्चन भाई, सलाइवा प्रोटीन तो डाइजेस्ट कर नहीं देगा एकदम से, है ना, तो बताइए क्या डाइजेस्ट करेगा? ठीक है, बताइएगा आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, क्या है इस क्वेश्चन का आंसर, जल्दी से बताइए, है ना, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? Saliva will help in digestion of starch. Starch जो है शुगर, शुगर के डाइजेशन में हेल्प करेगा। एक और क्वेश्चन देखिए, करनौल जो है कौन सी नदी पर लोकेटेड है, कौन सी नदी के किनारे ये शहर है करनौल शहर? बेटा सेशन को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा सारे के सारे, अभी बहुत क्वेश्चन होने हैं, ठीक है, लगातार क्लास है दो, दो सौ Rapid Fire की, तो बहुत क्वेश्चन होंगे अभी, शेयर करो, लाइक करो सारे के सारे। चलो तो आंसर है करनौल कौन से शहर, कौन सी नदी के किनारे? चलिए तो करनौल जो है कौन सी नदी के किनारे, तो तुंगभद्रा इसका आंसर है, ठीक है, तुंगभद्रा इसका आंसर है। एक डेडिकेटेड क्लास होती है ना कुछ, वो सात बजे की ये है, लगातार चल रही है, ठीक है, डेली सात बजे। टाइगर ऑफ मैसूर किसे कहते हैं? क्या टीपू सुल्तान को टाइगर ऑफ मैसूर कहा जाता है? क्या टीपू सुल्तान को टाइगर ऑफ मैसूर कहा जाता है? चलिए तो आंसर है ये सिग्नपट्टनम की ट्रिटी हो गया, ठीक है, ट्रिटी ऑफ सालाबाई हो गया, ये सब आपको पता होनी चाहिए, ठीक है, किससे संबंधित है, है ना, इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन। एक और देखिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। मारिया शारापोवा बहुत फेमस खिलाड़ी टेनिस की, सवाल ये पूछा गया किस देश से संबंधित है, ठीक है, मारिया शारापोवा फेमस नाम है, तो बताइए किस देश से संबंधित है ये खिलाड़ी, जल्दी से बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है, किस देश से संबंधित है, बताएं आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है कि दोस्तों ये संबंधित है किस देश से, ये संबंधित है रशिया से, ठीक है, रशिया के खिलाड़ी हैं। एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। हाँ जी, करंट अफेयर है, बताओ Syed Mushtaq Ali T twenty trophy जो है ये कहां पर, अच्छा विच टीम वोन, बताइए कौन सी टीम जीती थी Syed Mushtaq Ali T twenty trophy, बताइए जनवरी में ये जो मैच हुए थे कौन सी टीम जीती थी। मुश्किल है, करंट अफेयर का क्वेश्चन है, बताओ आंसर क्या है। वैसे कल तो सुबह से करंट अफेयर बहुत हो जाएंगे।
करंट अफेयर की टेंशन नहीं होगी आपको, है ना। चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का दोस्तों? इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है, तमिलनाडु इसका आंसर है, तमिलनाडु। एक और क्वेश्चन देखिए, बताइएगा। देखिए यस मैन आप सभी जानते हैं व्यक्ति, यस मैन राणा कपूर, ठीक है, यस बैंक का आपको पता भी होगा, यस बैंक के ऊपर क्या मुद्दा बना था, ठीक है। इसके ऊपर किताब लिखी गई है, किसके द्वारा लिखी गई? Yes Man the untold story of Rana Kapoor, ठीक, किसके द्वारा यह किताब लिखी गई? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है दोस्तों? इस क्वेश्चन का आंसर है पवन सी लाल, इसका आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिए, बताइए आंसर क्या है, बताइए। भार, भारत दुर्दशा जो है किसके द्वारा लिखी गई? वैसे जैसे ये नाम से ही पता चल रहा है, इधर भारत है और ये भारतेंदु हरिश्चंद्र लिखा हुआ है। क्या इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ठीक है, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। बेटा मेरे ठीक है पे मत जाओ, ठीक है, एक यही है हैबिट है बस, ठीक है बोलने के, उसके अलावा तो आपको सारे क्वेश्चन ही मिल रहे हैं, है ना। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइएगा। चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? भारतेंदु हरिश्चंद्र जो है इनके द्वारा लिखी गई। एक और क्वेश्चन देखिए, बद्रीनाथ टेम्पल सिचुएटेड है कौन सी स्टेट में? बताइए, बद्रीनाथ टेम्पल जो है कौन सी स्टेट में है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, बताएं आंसर क्या है। चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर है बद्रीनाथ टेम्पल है वो ऑब्वियसली बद्रीनाथ आप सभी जानते हैं उत्तराखंड इसका आंसर है। Vice president M Venkaiah Naidu inaugurate किया आदि महोत्सव, नेशनल ट्राइबल फेस्टिवल कहां पर? अब ये नेशनल ट्राइबल फेस्टिवल कहां पे होता है जल्दी से बताइएगा। आदि महोत्सव इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है, ठीक है। नेशनल ट्राइबल फेस्टिवल आदि महोत्सव कहां पे होता है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, बताएं आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ठीक है, आंसर है इस क्वेश्चन का दिल्ली। दिल्ली में एक और क्वेश्चन देखिए, बताइए which insurance salesman invented fountain pen, कौन से, ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है जल्दी से बताइएगा।
चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है दोस्तों? इस क्वेश्चन का आंसर है, इस क्वेश्चन का आंसर जॉर्ज फाउंटेन लिखा हुआ एक तो ऑप्शन में, एक वाटरमैन लिखा हुआ। चलिए आंसर है इस क्वेश्चन का एडिसन वाटरमैन, ठीक है, एडिसन वाटरमैन इसका आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिए, बताइएगा line of actual control India का किसके साथ है? चाइना के साथ। एक और क्वेश्चन देखिएगा, वर्ल्ड फेमस कांची धाम आश्रम जो है इंडिया के कौन से राज्य में? बताइए वर्ल्ड फेमस कांची धाम आश्रम जो है इंडिया के कौन से राज्य में? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? इंडिया के कौन से राज्य में है वर्ल्ड फेमस कांची धाम आश्रम? ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइएगा। चलिए तो ये वर्ल्ड फेमस कांची धाम आश्रम जो है कौन से राज्य में है? लिंक भी लगवा रहा हूं आपका कि मैं आपको साढ़े आठ बजे आपको अनअकैडमी पे क्लास कराऊंगा, तो उसका लिंक लगवा रहा हूं टॉपिक वाइज का, ठीक है, वो जरूर देख लीजिएगा टॉपिक वाइज। आज वर्ल्ड की सारी रिवर्स और शहर जितने भी है देख लेंगे, है ना, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है भाई। बताइएगा दिस लाइफ एट प्ले, ये गिरीश कर्नाड जो है इनका मेमोर है, बताइए किसके द्वारा ट्रांसलेट किया गया? ठीक है, कनाडा से इंग्लिश भाषा में किसके द्वारा ट्रांसलेट किया? थोड़ा मुश्किल क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, किसके द्वारा ये ट्रांसलेट किया गया? ऊपर लिंक भी लगवाया मैंने, वैसे टेलीग्राम चैनल भी आप ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। आंसर है इस क्वेश्चन का श्रीनाथ पेरूर इसका आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिए, बताइए टाइड्स इन द सी, देखो जो समुद्र में टाइड्स बनते हैं वो किससे बनते हैं? इसका कंबाइंड इफेक्ट से बनते हैं मून और सन, ठीक है। अब मून और सन के कंबाइंड इफेक्ट से बनते हैं तो आंसर इस क्वेश्चन का बी होगा, ठीक है, है ना, बी इसका आंसर होगा। एक और क्वेश्चन देखिएगा, rotational effect of force on the body about the, ये क्वेश्चन नहीं करना है, बताइएगा। हाँ जी, एविडेंस के अकॉर्डिंग अगर सजेस्ट किया जाए तो लाइफ अर्थ पर कब से पॉसिबल है, कितने वर्ष हो चुके हैं लाइफ को अर्थ पे पॉसिबल हुए, जल्दी से बताएगा। ऊपर मैंने लिंक भी दे रखा है, मैं टेलीग्राम चैनल भी बता चुका हूं, दोनों में आपको साढ़े आठ बजे का लिंक मिल जाएगा, ठीक है। जरूरी है आप सभी के लिए, जरूर ज्वाइन करिएगा सारे के सारे, ठीक है। ऑलमोस्ट हम क्वेश्चन कर लिए हैं। सुबह सात बजे जुड़ना ना भूलिएगा, छह या सात बजे क्लास आ जाएगी, देख लीजिएगा। 3.5 बिलियन इसका आंसर है। Red carp, sweeper, blind side, full back, half back, ये सब जो टर्म्स हैं कौन से स्पोर्ट्स इवेंट में यूज की जाती हैं? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? कौन से स्पोर्ट्स इवेंट में ये टर्म्स जो है यूज की जाती हैं? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बताइए, कौन से टर्म, कौन से स्पोर्ट्स इवेंट में ये टर्म यूज की जाती है, आंसर क्या है? चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है दोस्तों? इस क्वेश्चन का आंसर है फुटबॉल, ठीक है, फुटबॉल इसका आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिएगा, ठीक है, इजिप्ट और सूडान के बीच में जो बाउंड्री लाइंस है वो कौन सी है, जल्दी से बताइए कौन सी बाउंड्री लाइन है इजिप्ट और सूडान के बीच में, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का?
है ना? आंसर है इस क्वेश्चन का, इजिप्ट और सूडान के बीच में जो बाउंड्री लाइन है वो 22 पैरेलल है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, बताएगा इंटरनेशनल क्लाइमेट एडेप्टेशन समिट जो इस बार का हुआ था वर्चुअली, वो दो दिन का समिट कहां पर हुआ था, किसने उसे होस्ट किया था, कौन से देश ने इंटरनेशनल क्लाइमेट एडेप्टेशन समिट जो है होस्ट किया था? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से बताइए, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, साढ़े आठ बजे क्लास होगी, जो टॉपिक वाइज वाली क्लास है अब आपकी साढ़े आठ बजे होती है, रेगुलर हो रही है साढ़े आठ बजे क्लास। कल तो मैराथन भी है साढ़े आठ बजे, भूलना मत। तो आंसर है इस क्वेश्चन का नीदरलैंड। एक और क्वेश्चन देखेगा, वर्ल्ड टूरिज्म डे ऑब्जर्व किया था किस दिन? अब ये खैर 27 दे रखा है और इसमें सितंबर भी दे रखा है। 27 सितंबर को वर्ल्ड टूरिज्म डे ऑब्जर्व किया जाता है, 28 सितंबर को वर्ल्ड रेबीज डे। एक और क्वेश्चन देखिए, बताइए आंसर क्या है। Lev is the currency which of the following country, ये फाइनल क्वेश्चन है, बताइए आंसर क्या है, ठीक है। इसके बाद साढ़े आठ बजे वाली क्लास होगी, डेली सात बजे पढ़ना स्टार्ट करो अगर आपको इतने सारे क्वेश्चन करने हैं। जो मैं क्वेश्चन करा रहा हूं बहुत इंपॉर्टेंट है और रेगुलर सात बजे हो रहे हैं, ठीक है। तो आंसर है इस क्वेश्चन का लेफ्ट। अभी आप सारे के सारे क्या करें, almost we have done all the question, तो सात बजे डेली पढ़ो, ठीक है। We have done almost all the question. आपको क्या करना है, मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना है, Aman Sir wifistudy. कल सुबह जो छह बजे मैराथन स्टार्ट होगी 500 क्वेश्चन की करंट अफेयर्स की, वो भी इसी में स्टार्ट होगी, सारा कवर हो जाएगा करंट अफेयर, ठीक है। Telegram channel Aman sir wifistudy पे, और अभी साढ़े आठ बजे का जो टॉपिक है वो भी इसी में मिलेगा, तो आप इसे ज्वाइन कर लें, ठीक है। टेलीग्राम चैनल को रेगुलर सात बजे एक क्लास जो होती है उसका लिंक भी आपको इसी में मिल जाता है, ठीक है। तो ऑलमोस्ट सारे क्वेश्चन कर लिए हैं, 200 के अराउंड हमारे क्वेश्चन हो चुके हैं, है ना। अब मिलते हैं अपनी फ्री क्लास में Unacademy साढ़े आठ बजे। Refer code live Aman use करिएगा, लिंक ऊपर भी दे रखा है, टेलीग्राम चैनल पे भी आएगा। फ्री क्लास टॉपिक वाइज है, पूरा टॉपिक होगा एक इंपॉर्टेंट वन। वर्ल्ड अफेयर का वीडियो देखिए। देखो अगर आप डिटेल में पढ़ना चाहते हो, आपकी डेडिकेशन है कि सर डिटेल में पढ़ेंगे, तो भाई डिटेल में पढ़ने के लिए आपको Unacademy का Subscription लेना चाहिए। किसी भी एग्जाम में ले सकते हैं live Aman refer code use करके। एग्जाम्पल के तौर पे SSC का नया बैच आ चुका है, SSC के नए बैच में पूरी टीम पढ़ा रही है। ऐसे कैसे ज्वाइन करना है, Unacademy लर्निंग ऐप डाउनलोड कर लो, SSC गोल सिलेक्ट कर लो, गोल सिलेक्ट कर लो, SSC गोल में अपना आप 24 मंथ सिलेक्ट कर लो। 24 मंथ सिलेक्ट करोगे, फीस इतनी है, जब आप लाइव अमन रेफर कोड लगाओगे तो फीस कम होके इतनी हो जाएगी, ठीक है। तो मतलब इसका फायदा है, लाइव अमन का फायदा क्या है कि इतनी फीस जो है कम होके इतनी होने वाली, ठीक है। तो बेनिफिट उठाइए, लाइव अमन रेफर कोड लगाइए, फीस जो है वो इधर हो जाएगी, ठीक है। तो इसका बेनिफिट उठाइए, टेलीग्राम चैनल पे भी लिंक आ जाएगा, ठीक है। मिलते हैं आपसे 10 मिनट में आपकी साढ़े आठ बजे वाली क्लास में। Thanks a lot. Session को लाइक करिए, शेयर करिए।